हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मैरिको के शेयर पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में कैसा मूवमेंट अब आपको देखने को मिलेगा और जो क्वार्टर वन के रिजल्ट से पहले डेटा शेयर करती है कंपनीज, वो डेटा इनका कैसा आया है, क्या कुछ इसके सपोर्ट और टारगेट रहेंगे, सभी चीज़ें डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। बात करते हैं सबसे पहले कि भाई इन्होंने क्वार्टर वन के रिजल्ट का कुछ डाटा शेयर किया, तो वो डाटा कैसा आया। भाई उम्मीद की जा रही है कि इनके क्वार्टरली रिजल्ट शानदार आने वाले हैं। तो आपने देखा होगा उसके बेस पे कल काफ़ी अच्छी गैप अप ओपनिंग हुई, लेकिन अगर बात करें कैंडल की, कैसी कैंडल बनी है, आपने देखा होगा कि लास्ट लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग आपको स्टॉक में देखने को मिली है। उसके अकॉर्डिंग अब कैसा मूवमेंट देखने को मिलेगा बात करेंगे। पहले तो क्वार्टरली वन के रिजल्ट की बात ही कर लेते हैं। देखो क्वार्टर वन के रिजल्ट के बेस पे भाई तेज़ी बनी है कि भी अच्छा आएगा, लेकिन मैं आपको बता दूं जैसी उम्मीद की जा रही है, उम्मीद से अगर अच्छा नहीं आया ना तो आपको गिरावट भी अच्छी खासी देखने को मिल सकती है। वैसे स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए हैं और अच्छे खासे अप ट्रेंड में है स्टॉक। यहाँ पे अब बात कर लेते हैं कैसा मूवमेंट अब स्टॉक में देखने को मिलेगा। जिस तरीके की कैंडल यहाँ पे बनी है तो भाई मुझे अब प्रेशर बनता हुआ नज़र आ रहा है स्टॉक में। भले ही उम्मीद की जा रही है कि क्वार्टरली रिजल्ट अच्छे आएंगे, अकेली उम्मीद के बेस पे मार्केट नहीं चलेगी। जो मूवमेंट उम्मीद के बेस पे आना था वो आ चुका है मेरे अकॉर्डिंग। बाकी भाई क्या पता मार्केट किधर मुख मोड़े, लेकिन यहाँ पे भाई मेरे अकॉर्डिंग अब प्रेशर नज़र आ सकता है। बाकी क्वार्टरली रिजल्ट जैसे ही आएंगे हम आपको अपडेट कर देंगे। सबसे पहले आपको हमारे चैनल पे वीडियो मिल जाएगी, आप ज़रूर देखना। यहाँ पे अगर क्वार्टरली रिजल्ट उम्मीद जैसे आए तो भाई ये जो टारगेट रहेगा, पहला टारगेट रहेगा सिक्स हंड्रेड सिक्सटी फाइव का। अगर इसका ब्रेकआउट कर देता है तो जितना ये एरिया है, क्योंकि फ़िलहाल ये हाई पे चली हुई है, ऐसा तो है नहीं कि भाई इससे हाई इसने बनाया है, आई थिंक ये लाइफ टाइम हाई पे चली हुई है। यहाँ पे जितना ये एरिया है इतना ही फिर आपको ये अप साइड जाता हुआ नजर आएगा अगर ब्रेकआउट दिया तो। अभी ब्रेकआउट भाई रिजल्ट पे डिपेंड करता है कि ब्रेकआउट देगा या नहीं देगा, ठीक है। इसका टारगेट है, अगर रिजल्ट अच्छा आया, ब्रेकआउट देता है, आपको कंफर्मेशन मिल जाती है कि भाई ब्रेकआउट हो गया। कंफर्मेशन बहुत से लोग कहते हैं कि कैसे पता करें, भाई इसके ऊपर बुलिश कैंडल क्लोज होनी चाहिए। और भाई ब्रेकआउट के बाद मैं आपको बता दूं मार्केट रीटेस्ट के लिए भी आती है और उसके बाद अप साइड जाती है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे जो पहला टारगेट रहेगा सिक्स हंड्रेड सिक्सटी फाइव का, सेकंड रहेगा सेवन हंड्रेड फिफ्टी टू का, क्योंकि market higher high higher low higher high बनाती हुई अप साइड जाएगी। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे छोटा सा डबल टॉप बना है तो गिरावट हो भी सकती है। बाकी हमें दोनों तरफ के लेवल ध्यान में रखने चाहिए। पहला जो सपोर्ट रहेगा, जो कि कल भी इसने सपोर्ट दिखाया है, सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी सेवन का। अगर इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो फिर ये स्टॉक 577 तक आता हुआ नज़र आ सकता है। बाकी आप भी comment करके बताना कि आपको क्या लगता है कैसा मूवमेंट अब स्टॉक में देखने को मिलेगा और आपने कितने प्राइस पे कितनी क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रखी है, ये भी आप comment करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स, इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनली रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।